Hello दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके इस YouTube channel MedTuber में। दोस्तों आज की वीडियो में हम हाइड्रोक्सीजाइन टैबलेट के बारे में बात करेंगे। ये कौन कौन से ब्रांड्स में मार्केट में अवेलेबल है, इसकी स्ट्रेंथ क्या है, इसके यूजेज, इसकी डोजेज, इसके साइड इफेक्ट के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में इस टैबलेट की पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो वीडियो से शुरू से लेकर एंड तक जुड़े रहिए ताकि आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना कर सकें। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों बात करते हैं हाइड्रोक्सीजाइन टैबलेट के बारे में। दोस्तों ये एक एंटीहिस्टामिन ग्रुप की मेडिसिन है जो कि फर्स्ट जनरेशन एंटीहिस्टामिन है। दोस्तों इसकी स्ट्रेंथ के बारे में बात करते हैं, मार्केट में किस किस स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। दोस्तों 10 mg, 25 mg, 50 mg and 100 mg ये इसकी स्ट्रेंथ है जो मार्केट में अवेलेबल है। दोस्तों ये schedule h drug की मेडिसिन है। schedule h drug की मेडिसिन डॉक्टर के प्रिस्क्राइब करने के बाद ही आपको अवेलेबल हो सकती है। विदाउट डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना इस मेडिसिन का आप यूज़ ना करें, इसके बहुत ज़्यादा दुष्प्रभाव आपके बॉडी के ऊपर देखे जा सकते हैं। तो दोस्तों ये इस टैबलेट के बारे में बात करते हैं इसके जेनरिक नेम के बारे में। दोस्तों हाइड्रोक्सीजाइन ये इसका जेनरिक नेम और ये इसका कंपोजिशन भी है। <clears throat> दोस्तों ये टैबलेट आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगी इसके जेनरिक नेम से। और दोस्तों बात करते हैं इसके ब्रांड नेम के बारे में। ब्रांड नेम वो नेम होते हैं दोस्तों जो किसी कंपनी के द्वारा इन मेडिसिन को दिए जाते हैं। दोस्तों जो इसका सबसे पॉपुलर और फेमस ब्रांड है वो है फर्स्ट एटारेक्स। दोस्तों ये 10 mg, 25 mg में अवेलेबल है, ये सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। सेकंड है hicope. दोस्तों ये लाइफ स्टार कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। थर्ड है हाईजैक। दोस्तों ये टैलेंट इंडिया कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। फोर्थ है हाईरेक्स। दोस्तों ये पैलसोन डर्मा प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। फिफ्थ है प्रू। दोस्तों ये यश फार्मास्यूटिकल लेबोरेटरीज कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। ये इसके कुछ ब्रांड नेम्स है। मार्केट में आपको अलग अलग ब्रांड से भी टैबलेट देखने को मिल सकती है क्योंकि हर एरिया के अलग अलग ब्रांड्स होते हैं जो डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। अगर आपको इसके जेनरिक नेम से ये मेडिसिन आपको हर जगह अवेलेबल हो जाएगी। इसका जो जेनरिक नेम है वो है हाइड्रोक्सीजाइन। तो दोस्तों ये इसके ब्रांड नेम और जेनरिक नेम की बात है। बात करते हैं दोस्तों इसके प्राइस की कि मार्केट में इसके प्राइस क्या है। दोस्तों atarax 25 mg का जो प्राइस है वो है 70 रुपीज़ की आपको एक स्ट्रिप अवेलेबल हो जाएगी जिसके अंदर 15 टैबलेट होती हैं।
दोस्तों आपको इनमें से कोई सा भी ब्रांड अगर आप खरीदेंगे तो आपको 2 से लेकर 5 रुपए के अंदर एक टैबलेट मिल जाएगी, इनके कोई से भी ब्रांड्स अगर आप मार्केट से परचेस करते हैं। दोस्तों इसके प्राइस की बात हो गई। अब बात करते हैं दोस्तों इस टैबलेट के यूजेस के बारे में। इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं इन डिटेल के अंदर। हाइड्रोक्सीजाइन टैबलेट एक एंटीहिस्टामिन क्लास की मेडिसिन है जो हमारी बॉडी के अंदर एलर्जिक रिएक्शंस को ख़त्म करती है। अगर आपको इचिंग हो रही है, स्वेलिंग हो रही है, आपकी बॉडी पे कोई भी रैशेज हो रहे हैं, उसमें भी डॉक्टर के द्वारा इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों अगर आपको डर्मेटाइटिस एंड हाइव्स की जैसे प्रॉब्लम हो रही है, उसके ट्रीटमेंट में भी डॉक्टर के द्वारा इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसके अंदर आपके बॉडी में स्वेलिंग होगी, इचिंग होगी। दोस्तों क्रॉनिक अर्टिकेरिया के ट्रीटमेंट में भी डॉक्टर इस मेडिसिन को देते हैं। क्रॉनिक अर्टिकेरिया आपकी पूरी बॉडी में बहुत दिनों से खुजली होना और बहुत ज़्यादा तेज़ खुजली होती है, उसमें भी इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों स्कैबिज नाम की भी एक बीमारी है जिसमें कि आपकी बॉडी में मचलन खुजली होती रहती है, उसमें भी इस टैबलेट का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों ये हमारे नर्वस सिस्टम की एक्टिविटी को भी स्लो करती है। डॉक्टर उस कंडीशन में भी आपको इस मेडिसिन को देते हैं जिससे कि आप एंजाइटी जैसी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकें। दोस्तों ये एक हाई सेडेटिव मेडिसिन है, इसको आपको सेडेटिव करने के लिए भी दिया जाता है। दोस्तों सेडेटिव एक ऐसी कंडीशन है जिसमें पेशेंट बेहोश होने लगता है, जिससे कि उसको सर्जरी से पहले इसकी स्ट्रेंथ बढ़ाकर इस मेडिसिन को दिया जाता है, जिससे कि उसकी सर्जरी प्रॉपर तरीके से हो और वो ज़रा सा भी उसे दर्द ना हो और उसे कुछ महसूस ना हो, उसकी अलर्टनेस कम हो जाए। दोस्तों ये इसके यूजेज हैं, इसके यूजेज जो डॉक्टर के द्वारा इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करते हैं। डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के बेस पे इस मेडिसिन को आपको और किसी डिजीज़ में भी दे सकता है, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों किसी मेडिसिन को लेने से पहले आप डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर करें अपनी डिजीज़, अपनी प्रॉब्लम को लेकर, क्योंकि वो आपको एक सही डोज और आपको सही यूजेस बताएगा आपके इस कंडीशन को देखकर। दोस्तों ये इसके कुछ यूजेस हो गए। अब बात करते हैं दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में कि इस टैबलेट के हमारी बॉडी के ऊपर क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है। दोस्तों इसमें जो सबसे पहला कॉमन साइड इफ़ेक्ट है वो है nausea, vomiting, abdominal pain, upset stomach, constipation, dry mouth और आप लॉस ऑफ एपेटाइट, आपको भूख की कमी हो सकती है, या आपके पेट में दर्द हो सकता है, या आप हेलोजिनेशन एक ऐसी स्टेज है जिसके अंदर आप भ्रम में हो जाते हैं। ये इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। दोस्तों बात करते हैं इसके वर्किंग के बारे में कि ये टैबलेट हमारी बॉडी के अंदर वर्क कैसे करती है। दोस्तों हाइड्रोक्सीजाइन टैबलेट एक एंटीहिस्टामिन ग्रुप की मेडिसिन है। ये हमारी बॉडी के अंदर हिस्टामिन एक केमिकल मैसेंजर होता है, ये उस केमिकल मैसेंजर को स्टॉप कर देती है, जिससे कि हमें इंस्टेंट रिलीफ मिलने लग जाता है हमारी एलर्जिक कंडीशंस में, जैसे कि इचिंग, स्वेलिंग, अर्टिकेरिया, इन सभी डिजीज़ में हमें एकदम इंस्टेंट रिलीफ मिल जाता है इस मेडिसिन को लेते ही। क्योंकि दोस्तों हिस्टामिन हमारी बॉडी के अंदर जब बढ़ने लग जाता है तो उससे ही हमें एलर्जिक रिएक्शंस हमारी बॉडी के अंदर होती है, तो ये टैबलेट उस मैसेंजर को ब्लॉक कर देती है। बात करते हैं इसके डोजेस के बारे में कि इसकी क्या क्या डोज दी जाती है डॉक्टर के द्वारा।
दोस्तों ये इसकी
दोस्तों डॉक्टर आपको इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करेगा, उसके बाद ही आपको ये मेडिसिन मिल पाएगी। और इसकी डोजेस को डॉक्टर आपके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग डिसाइड करेगा, आपकी हेल्थ को लेके और आपकी एज के अकॉर्डिंग और आपको कौन सी डिजीज़ है, इन सबको मद्देनज़र रखते हुए डॉक्टर आपको इसकी करेक्ट डोज बताएगा, जो इसके लिए एक पर्टिकुलर डोज होगी वो डॉक्टर आपको सजेस्ट करेगा। पर जहाँ तक देखा गया है allergic condtion के अंदर 25 mg तक दी जाती है, दिन में एक बार और दिन में दो दो बार भी दी जाती है किसी में, और 3 बार भी दी जाती है अगर कंडीशन थोड़ी सीरियस हो। और अगर कंडीशन ज़्यादा ही बुरी हो रही है, ज़्यादा ही एलर्जिक रिएक्शंस हो रहे हैं बॉडी के अंदर, तो इसको 4 बार भी डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों इस मेडिसिन टैबलेट को आप खाना खाने के बाद खा सकते हैं। और दोस्तों सेडेटिव के अंदर इस टैबलेट को 50 mg से लेकर 100 mg तक दिया जाता है। सेडेटिव दोस्तों बेहोश करने से पहले, जब आपका कोई माइनर ऑपरेशन हो या आपकी सर्जरी होने वाली होती है, तो डॉक्टर उससे पहले आपको 50 mg से लेकर 100 mg तक इस मेडिसिन को देता है, ताकि आपकी सर्जरी एकदम अच्छे से हो सके और आपको कोई दर्द महसूस ना हो। तो अब मैं आपको कुछ Safety Advice देना चाहता हूँ इस टैबलेट, इस मेडिसिन के रिगार्डिंग। दोस्तों इस मेडिसिन का यूज़ आप बिल्कुल भी अल्कोहल के साथ ना करें, अल्कोहल अवॉइड करें जब भी आप इस टैबलेट को प्रयोग में लाएं, क्योंकि अल्कोहल के साथ इसके कुछ दुष्परिणाम आप भुगत सकते हैं आपकी बॉडी, तो इसलिए बिल्कुल भी अल्कोहल के साथ इस टैबलेट का यूज़ आप ना करें। बिल्कुल भी आपको शराब नहीं पीनी जब तक आपकी ये टैबलेट चल रही है। प्रेगनेंसी के अंदर भी आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, वो आपकी कंडीशन को देख के इस टैबलेट को रिकमेंड करेगा। दोस्तों ब्रेस्ट फीडिंग फीमेल इस टैबलेट को यूज़ कर सकती हैं, उसमें इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं देखे गए। ड्राइविंग अगर आप कर रहे हैं दोस्तों, उसमें भी इस टैबलेट का आप यूज़ ना करें, क्योंकि ये आपकी अलर्टनेस को बहुत कम करती है, आप नींद में हो सकते हैं क्योंकि एक सेडेटिव के तौर पे भी काम करती है, तो बिल्कुल भी अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं इस टैबलेट का यूज़ आप ना करें। दोस्तों अगर आपको कोई भी किडनी की सीवर डिजीज़ है, कोई बड़ी डिजीज़ है आपकी किडनी को लेकर, तो उसमें भी आप इस टैबलेट का प्रयोग ना करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। दोस्तों अगर आपको लीवर की कोई डिजीज़ है, लीवर सिरोसिस या कोई भी आपको लीवर की बड़ी डिजीज़ है, उसमें भी इस टैबलेट का आप यूज़ बिल्कुल भी ना करें।
दोस्तों अगर आपकी कोई भी डोज मिस हो जाती है, आप टाइम पर नहीं ले पाते, तो आप जल्द से जल्द उस डोज को लेने की कोशिश करें। अगर आपको टाइम नहीं मिल पाता, आपकी नेक्स्ट डोज का टाइम आ जाता है, तो उसमें आप पिछली डोज को छोड़ सकते हैं और अपनी जो रेगुलर डोज है उसको आप कंटिन्यू रखें। दोस्तों ये इस टैबलेट के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन है। अगर आपको इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी इस टैबलेट के रिगार्डिंग, तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों।